हेलो बच्चों, ONLINE Shikshak की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम वर्कशीट 46 जो क्लास थर्ड टू फिफ्थ के लिए है सॉल्व कर रहे हैं। आज दिनांक 27/8/2020 के लिए वर्कशीट दी गई है। यहाँ पर बच्चे अपना क्लास और सेक्शन लिख सकते हैं। यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे और इस कॉलम में बच्चे अपने अध्यापक या अध्यापिका का नाम लिखेंगे। चलिए हम अपनी दी गई कविता को पढ़ते हैं। कविता का शीर्षक है मच्छरों से सावधानी। बारिश का मौसम आया सुहाना, काले बादल ठंडी हवाएँ, सबके मन को हैं बहलाएँ। आसमान में दिखा इंद्रधनुष, सात रंग का मेला लेकर। पर देखो उधर यह कौन आया, भिन भिन करता आया मच्छर। डेंगू मलेरिया चिकनगुनिया लाया मच्छर। सुनो सुनो ओ प्यारे बच्चों, चाहे करो तुम कितनी मस्ती, पर मच्छरों से दूरी अच्छी। तो हमने यह कविता पढ़ी और अब हम इसके आधार पर दिए गए प्रश्नों को हल करते हैं। पहला प्रश्न है, मच्छरों से कौन सी बीमारियाँ हो सकती हैं? तो बेटा, मच्छरों से आपने कविता में पढ़ा कि डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया ये बीमारियाँ हो सकती हैं। दूसरा प्रश्न है, हमें अपने आप को मच्छरों से बचाने के लिए कौन-कौन से उपाय करने चाहिए? कोई दो उपाय लिखिए। तो ये तो बहुत ही आसान है बेटा। पहला उपाय ये कि हम अपने घर के आसपास खुले में कहीं भी पानी ना जमा होने दें, कूलर, पानी की टंकी, बर्तन आदि कहीं पर भी पानी इकट्ठा ना होने दें। और दूसरी सावधानी कि जब भी हम किसी काम से अथवा खेलने बाहर जाएँ तो कोशिश करें कि हम पूरी बाह के कपड़े पहनें और पैरों को भी पूरी तरह से ढक कर रखें। और अगर यदि संभव हो तो मच्छरों को दूर भगाने वाली दवाई को लगाकर या आप साधारण नारियल का तेल भी लगा सकते हैं, तब निकलें ताकि मच्छर हमसे दूर रहें। तीसरा प्रश्न देखिए बेटा, दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए और बताइए या लिखिए। आप चित्र देख रहे हैं, यहाँ कुछ कीड़े मकोड़ों के चित्र बने हैं और हमें ये बताना है, पहला, कौन-कौन से कीड़े हमें बगीचे में दिखाई देते हैं। तो बगीचे में जब हम जाते हैं तो कुछ अलग किस्म के कीड़े कुछ दिखाई देते हैं। जैसे देखिए, पहला है लेडीबग। ये आपको कहाँ दिखाई देता है? ये आपको बगीचे में दिखाई देता है। ग्रास हॉपर तो आप सभी ने देखा होगा बगीचे में, ये ज्यादातर घास फूस में ही पाया जाता है।
और देखिए ड्रैगन फ्लाई, ये भी बहुत बड़ी सी मक्खी होती है और ये हमारे घरों में नहीं बगीचे में दिखाई देती है। उसके बाद हनी बी, हनी बी तो फूलों का रस चूसने के लिए ही आती है बगीचे में। उसके अलावा मॉथ, यह भी एक ऐसा कीड़ा है जो हमें बगीचे में दिखाई देता है। तो ये हो गए वे कीड़े जो हमें बगीचे में दिखाई देते हैं। अब दूसरा प्रश्न है, कौन से कीड़े हमें हमारे घरों में दिखाई देते हैं? तो बेटा घरों में आप जानते हैं चींटी, एंट हमें दिखाई देती है अक्सर। मस्कीटो, जिनकी बात हो रही है मच्छरों की, वो हमें घरों में दिखाई देते हैं। स्पाइडर, स्पाइडर यानी कि मकड़ी जो घरों में अपने जाले बना लेती है। और कॉकरोच, कॉकरोच तो आप सभी ने देखे होंगे कि बहुत बार हमारे घरों में बरसात के मौसम में कॉकरोच पाए जाते हैं। तो आपको ये वीडियो होपफुली पसंद आया होगा और आपको अपनी वर्कशीट समझ में आ गई होगी। तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.